हेलो friends, मैं हूं निरुपमा और मेरी किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सर्दियों के दिनों में methi और matar सब बहुत पसंद करते हैं। आज हम बनाएंगे क्रीमी और टेस्टी methi matar malai। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। methi matar malai बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन लेंगे, उसमें एक चम्मच तेल डाल देंगे। फिर इसमें एक कप कटी हुई प्याज डालेंगे और इसे हल्के से फ्राई कर देंगे। बहुत ज़्यादा इसको नहीं पकाएंगे। फिर इसमें आधा कप पानी डालेंगे। फिर इसके बाद डालेंगे हम 10 से 12 काजू। काजू डाल के इसे मिक्स करेंगे और फिर इसे हम ढककर पका लेंगे। तो ढककर इसको 2 से 3 मिनट के लिए पकने देंगे और पानी में उबाल आ जाएगा। अभी हमारे काजू और प्याज बिल्कुल पक गए हैं। अब इसे ठंडा कर लेंगे और पीस लेंगे। अब हम ग्रेवी तैयार करेंगे। तो इसके लिए एक पैन में तेल डालेंगे। तेल गर्म हो जाएगा, इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा। जीरा तड़कने लगेगा, इसमें डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च और फिर इसमें पेस्ट डाल देंगे जो हमने बनाया था। गैस का फ्लेम मीडियम पे रखेंगे और इसे पकने देंगे। 1 से 2 मिनट तक इसको पकने देंगे। फिर हम इसमें डालेंगे मसाले। तो 1 चम्मच धनिया पाउडर, 1 चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर। अब इसे मिला लेंगे और पकाएंगे इसे। इसमें बहुत ज़्यादा मसाले हम नहीं डालेंगे। अब इसमें डालेंगे हम 1 कप methi के कटे हुए पत्ते और इसे मिला लेंगे और 1 से 2 मिनट के लिए इसे भून लेंगे। methi के पत्तों को अच्छे से भून लेंगे मसालों के साथ, जिससे कि इसका कड़वापन चला जाएगा। अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और इसको मिला लेंगे अच्छे से। अब इसमें डालेंगे हम 1 कप उबली हुई matar। तो matar को पहले उबाल लें, फिर इसमें डालें। कच्ची डालेंगे तो फिर इसमें टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। फिर इसमें डालेंगे 1 कप पानी और इसे मिला लेंगे अच्छे से। इसे अच्छे से मिला लेंगे और 5 मिनट के लिए इसे पकने देंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे फ्रेश क्रीम 1 कप। इसको डाल के मिला लेंगे। अगर आपके पास फ्रेश क्रीम नहीं है तो आप इसमें malai भी डाल सकते हैं। अब इसे 5 मिनट तक के लिए और पका लेंगे और अब गैस को बंद कर देंगे। हमारी methi matar malai बिल्कुल बन के तैयार हो गई। अब इसे सर्व करेंगे। इस सब्ज़ी को आप सर्दियों में ज़रूर बनाएं, बहुत ही टेस्टी भी लगती है और बहुत ही हेल्दी होती है। रेस्टोरेंट में तो सब जाकर खाते ही हैं। एक बार आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करें। क्रीमी और टेस्टी सब्ज़ी आपको बहुत पसंद आएगी। और मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।